ओम शांति। बाबा की साकार मुरली है। अक्टूबर 9 2024 बाप दादा मधुबन। प्रातः मुरली है। Shiv Baba के महावाक्य। मुरली का सार है, मीठे बच्चे, विश्व का राज्य बाहुबल से नहीं किया जा सकता। उसके लिए योग बल चाहिए, यह भी एक लॉ है। बाबा कहते हैं ड्रामा का लॉ है, कायदा है कि कोई भी देश या तो कोई भी ग्रुप कुछ भी हो, पूरी दुनिया पर देवताओं के सिवा कोई राज नहीं कर सकता। और देवताओं का राज्य आता है योग बल से, बाहुबल से नहीं। इसलिए बाबा कहते हैं कि विश्व का राज्य बाहुबल से लिया नहीं जा सकता, उसके लिए एक ही योग बल चाहिए। प्रश्न है, Shiv Baba स्वयं ही स्पष्ट, सॉरी, स्वयं ही स्वयं पर कौन सा वंडर खाते हैं? खुद खुद के ऊपर बाबा वंडर खाते, कौन सा बाबा सुनाते हैं उत्तर में। बाबा कहते देखो कैसा वंडर है, मैं तुम्हें पढ़ाता हूँ, यह मैंने किसी से कभी पढ़ा नहीं है। क्या पढ़ाता है? जिसका कोई टीचर नहीं है, क्योंकि वही सुप्रीम टीचर है, टीचर का भी टीचर वो है। मेरा कोई बाप नहीं, मेरा कोई टीचर नहीं, गुरु नहीं है ना। वो सबका माता पिता, गुरु, टीचर सब कुछ है, उनका कोई नहीं है। और जिनको भी पेरेंट है, टीचर है, गुरु है, उनको परमात्मा नहीं कह सकते। परमात्मा का एक जो क्राइटेरिया है पांच में से एक ये है, जिसको कहते हैं सर्वोच्च, सबसे उच्च। मैं सृष्टि चक्र में पुनर्जन्म लेता नहीं, फिर भी तुम्हें सभी जन्मों की कहानी सुना देता। वो आता नहीं है, जन्म मरण लेता नहीं है और सुना देता है सब कुछ। जैसे जन्म मरण में आता तो हमारी तरह ही भूल जाता, इसलिए वो कभी भी जन्म मरण में आता नहीं, इसलिए कभी भूलता नहीं है। खुद चौरासी के चक्कर में नहीं आता, लेकिन चक्र का ज्ञान बिल्कुल एक्यूरेट देता। हम चक्र में आते हैं तो सब कुछ भूल जाते, उनके समान बन जाते, मगर सागर नहीं बन सकते। उनके समान जरूर बन सकते, मास्टर सागर बन सकते, मगर हमें चक्र में आना है जन्म बाय जन्म। ओम शांति। रूहानी बाप तुम बच्चों के स-, तुम बच्चों को स्वदर्शन चक्रधारी बनाते हैं। स्व का दर्शन करना चक्र के अंदर और उसको धारण करना, खाली दर्शन नहीं करना, इसलिए चक्रधारी अर्थात तुम इस चौरासी के चक्र को जान जाते हो। जानना मतलब खाली इंफॉर्मेशन नहीं, जानना मतलब जीवन में उतारना।
आगे नहीं जानते थे, कुछ भी पता नहीं था। अभी बाप द्वारा तुमने जाना है। किसने कहा? बाबा ने। और हमने जाना, वरना हम भी कुछ नहीं जानते थे। हमें थोड़ा भी अभिमान नहीं आना चाहिए कि हम जानते हैं। बाबा का ज्ञान है, बाबा ने दिया हुआ है। हम तो खाली एक मैसेंजर बनकर उसका मैसेज देते हैं और उनका बाबा रिटर्न भी दे देता है, अपने पास कुछ नहीं रखता है। इसलिए बाबा कहते हैं, अभी बाप द्वारा तुमने जाना है। चौरासी जन्मों के चक्र में तुम आते हो, जरूर आना ही है, हर आत्मा को आना है। चौरासी का चक्कर है, कोई एक जन्म लेता है, कोई पूरे चौरासी जन्म लेता है, मगर आना जरूर है। तो इससे समझ जाना चाहिए शिव बाप में सारा ज्ञान है। तुम जानते हो क्या, हम ब्राह्मण अभी स्वदर्शन चक्रधारी बनते, अभी ही जब ब्राह्मण बनते तभी, और ब्राह्मण बने बिगर देवता बन नहीं सकते। ये ड्रामा का दूसरा लो है। पहला लो बाबा ने क्या कहा, विश्व का राज्य बाहुबल से मिल नहीं सकता, योग बल चाहिए उनके लिए। उसी तरह ब्राह्मण बने बिगर देवता बन नहीं सकते, बाबा नहीं बनते। बाबा कहते वो खुद नहीं बनता है, फिर उनमें अनुभव कहाँ से आया? हमको तो अनुभव प्राप्त होता है, वो नहीं बनता, फिर अनुभव कहाँ से आया? मगर हमारा क्या है, मेमोरी शॉर्ट टर्म, पंद्रह दिन पहले क्या खाया याद नहीं रहता। बाबा कहाँ से अनुभव लाते हैं जो तुमको सुनाते हैं? प्रैक्टिकल अनुभव होना चाहिए न, तो किसका है? ब्रह्मा का प्रैक्टिकल अनुभव है, बाबा का नहीं। जिसका रथ लेता है उनको पूरा अनुभव है। बाप कहते हैं मुझे ज्ञान का सागर कहते हैं, परंतु मैं तो चौरासी के जन्मों के चक्र में आता नहीं हूँ। वो कभी नहीं आता, क्योंकि वो सागर है और आ जाए तो भूल जाए सब कुछ हमारी तरह ही। फिर मेरे में यह ज्ञान कहाँ से आया? टीचर पढ़ाते हैं तो ज़रूर खुद पढ़ा हुआ है ने, दुनिया में भी देख लो, क्योंकि उनका स्पेशल कोर्स चलता है, B A, M A, L L T जो भी है। तो बाबा कहते हैं दुनिया में क्या कर, कर, करते हैं कि ज्ञान लेते हैं, फिर पढ़ाने के लायक बनते हैं, फिर पढ़ाते हैं। यह Shiv Baba कैसे पढ़ा, इनको कैसे चौरासी का चक्कर का मालूम पड़ा, जबकि खुद चौरासी जन्मों में नहीं आता है। बाप बीज रूप होने के कारण जानते, रीजन ये है। क्यों, क्यों जानते हैं? बीज रूप, सारे सृष्टि का जो झाड़ है उनका बीज, और बीज में ज्ञान होता है, इसलिए उसका यादगार हिंदुइज्म में कल्प वृक्ष है और क्रिश्चियनिटी में क्रिसमस ट्री। कोई ना कोई रीति से बीज बताए कैसे, इसलिए बीज रूप है, इसलिए पूरा ज्ञान है। खुद चौरासी के चक्कर में नहीं आते हैं, परंतु तुमको सब समझाते हैं। यह भी कितना वंडर है, है ना। ये पूरा ड्रामा का वंडर बना हुआ। ऐसे भी नहीं बाप कोई शास्त्र आदि पढ़ा हो, यहाँ आकर वो कोई शास्त्र पढ़ता नहीं है, कोई शास्त्र उठाता भी नहीं है। कहा जाता है क्या, ड्रामा अनुसार उसमें यह नॉलेज नुंदी हुई है जो तुमको सुनाते हैं। तब किसके ऊपर छोड़ देते थे? ड्रामा अनुसार बीज रूप है, इसलिए उसमें सब कुछ नुंदा हुआ है। उसको ना पढ़ने की दरकार है कोई, ना you can say दूसरा कुछ करने की दरकार है। तो वंडरफुल टीचर हुआ ने, वंडर खाना चाहिए ना, इसलिए इनको बड़े बड़े नाम दिए। किनको? परमात्मा। उनके कहीं नाम ऐसे हैं जो उनकी क्वालिटी के आधार पर है, कहीं नाम ऐसे हैं जो उनके कर्तव्य के आधार पर, मगर बड़े बड़े टाइटल, बड़े बड़े नाम दिए। ईश्वर है ना, जो सदा क्या देता है? वरदान देता है, वर, वरदान। प्रभु जो इस पृथ्वी पर नहीं रहता है, भू मतलब पृथ्वी पार, पृथ्वी से पार, जो पृथ्वी पर रहते वो कोई भी प्रभु नहीं है। जो ऊपर नीचे आगे पीछे बोलता है, गुस्सा करता है, कोई भी ईश्वर नहीं है। अंतर्यामी आदि आदि। अंतर्यामी का मतलब बाबा बार बार क्लेरिफाई करता है, मैं अंदर बैठकर देखता नहीं हूँ आप क्या कर रहे हो। अंतर्यामी का मतलब है सब कुछ जानता है, मगर अंदर बैठकर देखता नहीं है हमारी कमियां। तुम वंडर खाते हो ईश्वर में कैसे सारी नॉलेज भरी हुई है, उसमें आई कहाँ से जो तुमको समझाते हैं। उनको तो कोई बाप भी नहीं जिसने जन्म दी लिया, जिससे जन्म लिया वो हो वा समझा हो, किसी से जन्म लिया हो, किसी से समझा हो, बाप से ऐसा भी नहीं है। तुम सब भाई भाई हो, वह एक तुम्हारा बाप है, बीज रूप है। रीजन ये है क्योंकि बीज रूप है, इसलिए सब कुछ जानता है, सब रोल प्ले करता है। बीज में से ही पूरा झाड़ निकलता है, उसमें से ही फिर से बीज निकलता है। कितनी नॉलेज बैठ बच्चों को सुनाते हैं, कहते हैं चौरासी जन्म मैं नहीं लेता हूँ, तुम लेते हो। तो जरूर प्रश्न उठेगा ने, बाबा आपको कैसे मालूम पड़ा? देखो बाबा क्वेश्चन भी पूछता है, मुरली में आंसर भी देता है, हमें सिखाता है कि कैसे कोई प्रश्न पूछे तो आंसर देना है। बाबा कहते बच्चे अनादि ड्रामा अनुसार मेरे में पहले से यह नॉलेज है जो तुमको पढ़ाता हूँ, इसलिए ही मुझे उच्च ते उच्च भगवान कहा जाता है। अगेन भगवान, भगवान पांच तत्वों से पार।
जो पांच तत्वों के शरीर में बनता है उसको भगवान नहीं कह सकते। खुद चक्र में नहीं आते, परंतु उनमें सारी सृष्टि के आदि मध्य अंत की नॉलेज बीज है ना। तो तुम बच्चों को कितनी खुशी होनी चाहिए। उनको चौरासी के चक्र की नॉलेज कहाँ से मिली? तुमको तो मिली बाप से। बाप में ओरिजिनल नॉलेज, उनका ओरिजिनल संस्कार ही भरे पड़े। हमारे जैसे ओरिजिनल संस्कार आदि अनादि है ना। आदि जब ड्रामा शुरू हुआ तब अनादि जिसको कहते हैं ओरिजिनल। सब आत्मा में, चाहे टेररिस्ट हो, चाहे बड़े ते बड़ा संत महात्मा विद्वान फकीर पंडित जो कुछ भी हो, जो धर्माचार्य हो, मगर बाबा कहते हैं उनको नॉलेज फुल कहा जाता है, ओरिजिनल। यह वंडर है ना। बाबा कहते यही ड्रामा की क्या है, वंडर है। इसलिए यह उच्च ते उच्च पढ़ाई गाई जाती, जो परमात्मा के बिना कोई पढ़ा ही नहीं सकता है। बच्चों को वंडर लगता है बाप पर, उनकी क्या, उनको क्या नॉलेजफुल कहा जाता, एक तो ये समझने की बात है। दूसरी फिर क्या बात है, ये चित्र तुम दिखाते हो तो कोई पूछेंगे कि ब्रह्मा में भी उनकी आत्मा होगी और यह जो नारायण बनते हैं उनमें भी अपनी आत्मा होगी, दो आत्माएं हैं ने, लोग पूछते हैं। उनको ये पता नहीं है कि ये नारायण की आत्मा ही ब्रह्मा की आत्मा है। आत्मा एक ही है, खाली शरीर बदलता है। चौरासी जन्मों में अलग अलग बॉडी लेकर आत्मा पार्ट बजाती है। तो बाबा कहते कोई पूछेंगे दो आत्मा है क्या? दो आत्माएं हैं ना, एक ब्रह्मा एक नारायण की। परंतु विचार करेंगे तो यह कोई दो आत्माएं नहीं है, आत्मा एक ही है, पार्ट अलग अलग सबका। तत्व वैसे हम भी देवता थे, अभी ब्राह्मण बने हैं, आगे थे शूद्र। इसलिए बाबा कहते हैं आत्मा एक ही है, खाली क्या है, पार्ट अलग अलग है, शरीर अलग अलग। यह एक सैंपल दिखाया जाता है देवता का, किसका? नारायण का। यह ब्रह्मा सो विष्णु अर्थात नारायण बनते हैं, इसको कहा जाता है गुह्य बातें। यही गुह्य बातें क्या? हम सो देवता और हम सो क्षत्रिय वैश्य शूद्र अगिन ब्राह्मण सो देवता। यही सबसे बड़ी क्या है, ड्रामा की विचित्रता है, ड्रामा का खेल है सबसे बड़ा। यही है गुह्य बात। बाप बहुत गुह्य नॉलेज सुनाते हैं जो और कोई पढ़ा न सके सिवाय बाप के। तो ब्रह्मा और विष्णु की कोई दो आत्माएं नहीं है। वैसे ही दूसरा एग्जाम्पल, सरस्वती और लक्ष्मी इन दोनों की आत्माएं है या एक? अब कहते क्या है उनका? सर जैसे ब्रह्मा और नारायण अलग अलग है, वैसे सरस्वती और लक्ष्मी दोनों की जो बात है वो क्या है, बाबा पूछ रहे हैं।
तो बाबा कहते हैं आत्मा एक है, शरीर दो। यह सरस्वती ही फिर लक्ष्मी बनती है, इसलिए एक आत्मा गिनी जाएगी। बाबा एक एक चीज़ वेरी वेरी क्लियर कर रहा है कि कैसे कैसे होता है, कनेक्शन क्या है। और देखो इतना भी सोचो तो सही, सामने सरस्वती बैठी है, मिस मम्मा बैठी, उसको बोले यही लक्ष्मी बनने वाली। कहने का मतलब कौन कह रहा है? परमात्मा कह रहा है। दूसरे किसी के लिए बाबा बोलता नहीं है वो ये बनने वाले, सिर्फ दो आत्माओं के लिए ही। कितना ऊंचा पाठ होगा ड्रामा के अंदर मम्मा बाबा का, हम इससे ही समझ सकते हैं। चौरासी जन्म एक ही आत्मा लेती है, यह बड़ी समझ की बात है। देखा, एक ही आत्मा मतलब नारायण की आत्मा, लक्ष्मी, लक्ष्मी जी की आत्मा, या तो मम्मा की आत्मा, बा दादा की आत्मा, वो आत्मा एक ही है। मतलब एक ही आत्मा मतलब ये नहीं एक ही आत्मा एक ही होती है। आत्मा तो पूरी नौ लाख है, मगर वही आत्मा पूरा चौरासी नौ लाख आत्मा ये लेती है जन्म। ये बड़ी समझ की बात है। ब्राह्मण सो देवता, देवता सो क्षत्रिय बनते हैं। आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है। आत्मा एक ही है, एक यह सैंपल दिखाया जाता है कैसे ब्राह्मण सो देवता बनते हैं। मूवी सबके लिए नहीं बन सकती, हीरो हीरोइन एक ही होते हैं, अनेक नहीं होते। इसलिए बाबा कहते हैं ये सैंपल दिखाया है। हमसो का अर्थ कितना अच्छा है। इनको कहा जाता है गुह्य गुह्य बातें। इसमें भी पहले पहले तो ये समझ चाहिए क्या कि हम एक बाप के बच्चे हैं। पहली समझे आत्मा आत्मा भाई भाई, दूसरा कोई भी नाता रिश्ता नहीं। सभी आत्माएं असुल परम धाम में रहने वाली है, यहाँ पाठ बजाने आई है। यह खेल है, बाप तुमको इस खेल का समाचार बैठ सुनाते। पूरा का पूरा राज समाचार रहस्य जो भी समझो, बाप तो ओरिजिनली जानते ही है, उनको कोई ने सिखलाया नहीं है बाबा को। कल बाबा ने कहा था ना, Shiv Baba के भी बाबा बन जाते हैं। बाबा कहते उनको सिखलाने वाला टीचर कोई होता नहीं है। इस चौरासी के चक्कर को वही जानते हैं जो इस समय तुमको सुनाते हैं। फिर तुम भूल जाते हो, फिर उनका शास्त्र कैसे बन सकता? बाप तो कोई शास्त्र पढ़ा हुआ नहीं है, फिर कैसे आकर नई नई बातें सुनाते हैं। आधा कल्प है भक्ति मार्ग। धीरे धीरे सब कुछ जो भूल गए हैं भूलते ही जाते हैं, भूलते ही जाते हैं, बाबा आकर सब राज बताते हैं।
इसलिए बाबा कहते हैं आधा कल्प भक्ति मार्ग, यह बात भी शास्त्रों में नहीं है। कोई क्लियर कट नहीं है। सबको क्या मान लिया, सब देवताओं को भगवान का अवतार समझ लिया, उनको कुछ ऐसी डिग्री दे दी भगवान की कि वो बस वो ही खत्म। इसलिए बाबा कहते हैं यह बात भी शास्त्रों में नहीं है कि यही नारायण उतरते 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 एक शूद्र बन जाते और ब्रह्मा बनते। वह शास्त्र भी ड्रामा अनुसार भक्ति मार्ग में बने। जैसे बाबा को ड्रामा अनुसार सब ज्ञान है, बीज है, उसी तरह शास्त्र भी। तुम्हारी बुद्धि में शुरू से लेकर अंत तक इस ड्रामा की कितनी बड़ी नॉलेज है। उनको जरूर मनुष्य तन का आधार लेना पड़े। किनको? परमात्मा को, वरना सुनाएगा कैसे? Shiv Baba इस ब्रह्मा तन में बैठ इस सृष्टि चक्र की नॉलेज सुनाते हैं। मनुष्यों ने तो गपोड़े लगाकर सृष्टि की आयु ही कितनी लंबी कर दी, लाखों वर्ष। कलयुग को ही चार लाख बत्तीस हजार साल और दस गुना cycle, क्योंकि कलयुग से द्वापर दो गुना, त्रेता तीन गुना, सतयुग चार गुना। इसलिए बाबा कहते कितनी लंबी नई दुनिया सो फिर पुरानी दुनिया बनती है। नई दुनिया को कहा जाता है स्वर्ग और पुरानी को कहा जाता है नर्क। दुनिया तो एक ही है, जैसे आत्मा एक ही है, नारायण की आत्मा सो ब्रह्मा की आत्मा चौरासी जन्म लेते लेते, उसी तरह बाबा कहते दुनिया एक ही है, सतयुग सो कलयुग, कलयुग सो सतयुग। इसलिए दुनिया में कोई ऐसा नहीं कि ऊपर दुनिया है एक दूसरी दुनिया नीचे नहीं, यह ही दुनिया है। नई दुनिया में रहते हैं देवी देवता, वहाँ अपार सुख है, सारी सृष्टि नई होती है। अभी इनको पुराना कहा जाता है इस दुनिया को। नाम ही है आयरन एजेड वर्ल्ड, कलयुगी दुनिया। जैसे ओल्ड दिल्ली और न्यू दिल्ली कहा जाता है। बाप समझाते हैं मीठे मीठे बच्चों, न्यू वर्ल्ड में न्यू दिल्ली होगी, यहाँ न्यू दिल्ली हो ही नहीं सकती है। ये तो old world है, उसमें कैसे न्यू होगी? यह तो old world में ही कह देते हैं न्यू दिल्ली, इनको न्यू कैसे कहेंगे? बाप समझाते हैं नई दुनिया में नई दिल्ली होगी, नाम भी क्या होगा? दिल्ली नहीं होगा। इसलिए बाबा कहते सब कुछ बदल जाता है, नाम रूप सब कुछ। परिस्थान कहते हैं उनको, उनमें यह लक्ष्मी नारायण राज करेंगे, उसको कहा जाएगा सतयुग। तुम इस सारे भारत में राज्य करेंगे, तुम्हारी गद्दी जमुना किनारे पर होगी। बाबा कहते वही राज, मगर एग्जैक्ट अभी की जमुना वो नहीं होगी, आगे पीछे पिछाड़ी में रावण राज की गद्दी भी यहाँ ही है, कहाँ? दिल्ली में ही है। राम राज की गद्दी भी यहाँ होगी, भारत में ही होगी, नाम दिल्ली नहीं होगा, उसको परिस्थान कहा जाता है, नया नाम। फिर जो जैसा राजा होता है वह अपनी गद्दी का नाम ऐसा रखते हैं।
इस समय तुम सब पुरानी दुनिया में हो। राजा होगा, उसी के अनुसार भाषा भी चलाएगा, उसी के अनुसार करेंसी भी होगी, उसी के अनुसार रिलेशनशिप भी होगी, सब कुछ बदल जाता है। नई दुनिया में जाने के लिए तुम पढ़ रहे हो, फिर से मनुष्य से देवता बन रहे हो। पढ़ाने वाला है बाप, कोई मनुष्य नहीं है। तुम जानते हो ऊंचे ते ऊंचे बाप ने नीचे आकर राजयोग सिखाया। सर्वोच्च है, आता है नीचे, पुरानी दुनिया पुराने तन में। अभी तुम हो संगम पर, जबकि कलयुगी पुरानी दुनिया खत्म होनी है। बाप ने इनका हिसाब भी बताया है, मैं आता हूँ ब्रह्मा तन में। मनुष्यों को पता ही नहीं है कि ब्रह्मा कौन सा कौन सा ब्रह्मा की बात है, किसी को पता नहीं है, कोई भी शास्त्र में क्लैरिटी ही नहीं है। सुना है प्रजापिता ब्रह्मा, तुम प्रजा होने ब्रह्मा की, इसलिए अपने को बीके कहलाते हो, ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारी। क्यों? उनकी प्रजा है, वो है ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर। वास्तव में Shiv Baba के बच्चे शिववंशी हो, जब निराकार आत्माएं हो, ऊपर है शिववंशी, फिर साकार में प्रजापिता ब्रह्मा के बच्चे भाई बहन हो, और कोई भी संबंध नहीं है, एक भी संबंध दूसरा नहीं। यही सबसे बड़ी युक्ति है पावन बनने की। इस समय तुम उस कलयुगी संबंध को भूलते हो क्योंकि उनमें बंधन है, देह अभिमान है। देह अभिमान के वश कोई भी कर्म करते हैं, क्या है? पाप कर्म है, विकर्म है, बंधन है। आत्माभिमानी बनकर कोई भी कर्म करते हैं, संबंध है और क्या है? अकर्म है। बाप की याद में करे तो सुकर्म, वरना अकर्म कर्म का लेप चेप लग नहीं सकता। जिसको उन दुनिया में भक्त लोगों ने हमने ही क्या कर दिया, आत्मा निर्लेप है। बाबा कहते आत्मा निर्लेप हो नहीं सकती। तुम जा तुम जाते हो नई दुनिया में, ब्राह्मणों की चोटी होती है, चोटी ब्राह्मणों की निशानी है। किसकी निशानी है? सर्वोच्च है, सबसे ऊंचे उसकी निशानी है। तुम ब्राह्मणों का यह कुल है, वह है कलयुगी ब्राह्मण। ब्रह्ममन है ना, जिसका मन ब्रह्म में स्थिर होता है वो या तो सोल कॉन्शियस। ब्राह्मण अक्सर करके पंडे होते हैं, एक धामा खाते हैं, कितने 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 प्रकार के पंडे, दूसरे ब्राह्मण Gita सुनाते हैं। अभी तुम ब्राह्मण या Gita सुनाते हो, वह भी Gita सुनाते हैं, तुम भी Gita सुनाते हो। फर्क देखो कितना है, उनकी Gita और हमारी Gita में कितना फर्क है, जमीन आसमान का।
इसलिए बाबा कहते देखो, तुम कहते हो कृष्ण को भगवान नहीं कह सकते, कृष्ण को देवता कहा जाता है, नेक्स्ट टू गॉड है, गॉड के समान है, परमात्मा नहीं है। हमारे बच्चे हमारे जितने क्वालिफाइड हो जाए, हमारे से ज़्यादा हो जाए, इसका मतलब हमारे माता पिता नहीं बनते हैं, बच्चे बच्चे ही रहते हैं। उसी तरह हम परमात्मा समान बन जाए, इसका मतलब हम परमात्मा नहीं बनते। उनमें देवी गुण है देवताओं में, उनको तो इन आँखों से देखा जा सकता है, किनको? देवताओं को, क्योंकि पांच तत्वों का बना हुआ शरीर है उनका। शिव के मंदिर में देखेंगे शिव को अपना शरीर है नहीं, वह है परम आत्मा अर्थात परमात्मा। ईश्वर, प्रभु, भगवान आदि अक्षर का कोई अर्थ नहीं निकलता, वहाँ कोई अर्थ समझते ही नहीं। परमात्मा ही सुप्रीम आत्मा है, परम आत्मा। तुम नॉन सुप्रीम हो, देखा डिफरेंस, वो है सुप्रीम, हम नॉन सुप्रीम। ये वो है सागर, सागर का टाइटल हमें नहीं लग सकता। फर्क देखो कितना है तुम्हारी आत्मा और उस आत्मा में। तुम आत्मा ये अभी परमात्मा से सीख रही हो, वह कोई से सीखी नहीं है। ये वह तो, यह तो फादर है ने। उस परमपिता परमात्मा को तुम फादर भी कहते, टीचर भी कहते और गुरु भी कहते, क्योंकि तीनों तीन रोल वो बजाता है। है एक ही, है तीनों तीन एक ही। जैसे नारायण की आत्मा और ब्रह्मा की आत्मा एक ही, उसी तरह वो रोल अलग अलग है, वो है एक ही। और कोई भी आत्मा बाप, टीचर, गुरु नहीं बन सकते। तीनों तीन टाइटल किसी के पास हो ही नहीं सकता है। एक ही परम आत्मा है, उनको कहा जाता है सुप्रीम। हर एक को पहले फादर चाहिए, क्योंकि पहले पैदा होते हैं ना, तो पहले फादर, फिर टीचर चाहिए, धीरे धीरे स्कूल में भेजेंगे टीचर, फिर पिछाड़ी में चाहिए गुरु। जब स-, जब तक वानप्रस्थ लेंगे, जंगल में चले जाएंगे या तो परमात्मा की गोद लेंगे, तो क्या चाहिए? गुरु, रास्ता दिखाने वाला। बाप भी कहते हैं मैं तुम्हारा बाप भी बनता हूँ, फिर टीचर बनता हूँ, और फिर मैं ही तुम्हारा सदगति दाता सतगुरु भी बनता हूँ। तीनों तीन एक। सदगति देने वाले गु-, गुरु, सदगति देने वाला गुरु है ही एक, बाकी तो गुरु अनेक है। सदगुरु कोई हो नहीं सकता, सदगति कोई दे नहीं सकता। बाप कहते मैं तुम सबको सदगति देता हूँ, तुम सब सतयुग में जाएंगे, बाकी सब चले जाएंगे शांति धाम, जिसको परम धाम कहते हैं। सतयुग में आदि सनातन देवी देवता धर्म था, बाकी कोई धर्म है नहीं, और सभी आत्माएं चली जाती है मुक्ति धाम। सदगति कहा जाता है सतयुग को। पाठ बजाते बजाते फिर दुर्गति में आ जाते जैसे जैसे पावर लूज होती है, हम भोगते हैं कोई भी चीज़ को तो क्या होगा, पावर लूज होगी, पुरानी होगी कोई भी चीज़ धीरे धीरे यूज़ करते तो बाबा कहते आत्मा भी वैसे ही। तो बाबा कहते दुर्गति में आए, तुम ही सदगति से फिर दुर्गति में आते हो, तुम ही पूरे चौरासी जन्म लेते हो, यथा राजा रानी तथा प्रजा जो उस समय होंगे। नौ लाख तो पहले आएंगे सतयुग में, चौरासी जन्म नौ लाख तो लेंगे न, फिर दूसरे आते रहेंगे। यह हिसाब किया जाता है पूरा का पूरा। गूगल में डालो देखेंगे, एक बिलियन से अब मोर देन एट बिलियन हो गए हैं एटीन जीरो फोर से आज तक। तो बाबा कहते कितनी आत्माएं नीचे आई, एक के बाद एक ही आएगी, सात तो आएगी नहीं। जो बाप समझाते हैं सब चौरासी जन्म नहीं लेते हैं, पहले पहले आने वाले ही चौरासी जन्म लेते हैं, फिर कम कम लेते आते हैं, और चौरासी के बाद eighty three, eighty two, eighty one, eighty, maximum है चौरासी। यह जो बातें हैं और कोई मनुष्य नहीं जानते, वो तो चौरासी लाख कह देते, किसी को पता ही नहीं। बाप ही बैठ समझाते हैं, Gita में है भगवान उवाच। अभी तुम समझ गए हो क्या, आदि सनातन देवी देवता धर्म कोई कृष्ण ने नहीं रचा, यह तो बाप ही स्थापन करते। कृष्ण की आत्मा ने चौरासी जन्मों के अंत में यह ज्ञान सुना है, जो पहले नंबर में आया। यह बातें समझने की रोज पढ़ना है। तुम स्टूडेंट हो भगवान के, किसके स्टूडेंट हो? गॉडली स्टूडेंट। भगवान उवाच ने मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूँ। यह है पुरानी दुनिया, नई दुनिया माना सतयुग, अभी है कलयुग। बाप आकर कलयुगी पति से सतयुगी पावन देवता बनाते, इसलिए कलयुगी मनुष्य पुकारते हैं क्या, बाबा आकर हमको पावन बनाओ। टाइटल ही है पतित पावन, वही कर सकता है, दूसरा कोई कर नहीं सकता। कलयुगी पति से सतयुगी पावन बनाओ। फर्क देखो कितना है। कलयुग में है अपार दुख, बच्चा जन्म जन्मा सुख हुआ, कल मर गया दुखी हो जाएगा। सारी आयु कितना दुख होता है, यह है ही दुख की दुनिया। अभी बाप सुख की दुनिया स्थापन कर रहे हैं, तुमको स्वर्गवासी देवता बनाते हैं। अभी तुम पुरुषोत्तम संगम युग पर हो, उत्तम ते उत्तम पुरुष व नारी बनते हो। तुम आते ही हो यह लक्ष्मी नारायण बनने के लिए। स्टूडेंट टीचर से योग रखते क्यों? क्योंकि समझते हैं इन द्वारा हम पढ़कर फलाना बनेंगे, डॉक्टर बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे, लॉयर बनेंगे आदि आदि।
जो पढ़ाई उसी के अनुसार। यहाँ तुम योग लगाते हो परमपिता परमात्मा शिव से, जो तुम्हें देवता बनाते हैं, हमारे एम ऑब्जेक्टिव है। कहते हैं, मुझ अपने बाप को याद करो जिसके तुम शालिग्राम बच्चे हो। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, वही नॉलेज फुल, यही नॉलेज, दूसरा कुछ नहीं है। बाप तुम्हें सच्ची Gita सुनाते हैं, परंतु खुद पढ़ा हुआ नहीं है Gita. कहते हैं, मैं किसका बच्चा नहीं, कोई से पढ़ा हुआ नहीं हूँ, मिस किसी के अंडर में नहीं हूँ, टीचर के अंडर में पढ़ा हुआ नहीं हूँ, किसी का बच्चा भी नहीं हूँ, मेरा कोई गुरु नहीं है। मैं फिर तुम बच्चों का बाप, टीचर, गुरु हूँ। उनको कहा जाता है परम आत्मा। इस सारे सृष्टि के आदि मध्य अंत को वो जानते हैं। जब तक वह न सुनावे तब तक तुम आदि मध्य अंत को समझ न सको। वही सुना सकता है, वही समझा सकता है, बाकी तीर किसी का लग नहीं सकता। इस चक्र को जानने से तुम चक्रवर्ती राजा बनते हो। तुमको यह बाबा नहीं पढ़ाते हैं, कौन दादा? इसमें Shiv Baba प्रवेश कर आत्माओं को पढ़ाते हैं। यहाँ कोई मनुष्य नहीं पढ़ाता, कोई टीचर है ही नहीं है बाबा के सिवा। यह नई बात है ने, यह होते ही है संगम पर। पुरानी दुनिया खत्म हो जाएगी, किसकी दबी रही धूल में किसकी राजा खाए, किसकी चोर लुट जाए और किसकी आग जलाए। बाबा कहते हैं सफला होगी उनकी जो धनी के नाम लगाए, बाकी सब कुछ इंटरनेट पर ही रह जाने वाला है। बच्चों को कहते हैं बहुतों का कल्याण करने के लिए, फिर से देवता बनाने के लिए यह पाठशाला म्यूजियम खोलो। तो इसलिए बाबा कहते हैं मुझे नहीं चाहिए, कुछ ना कुछ ऐसे करो बाबा का ज्ञान का एक्सटेंशन, जहाँ बहुत आकर सुख का वर्षा पाएंगे। अभी रावण राज है ने, राम राज में था सुख, रावण राज में है दुख। क्यों? क्योंकि सब विकारी बन गए। दुख का मुख्य कारण विकार है, दूसरा कुछ न। सबसे पहला विकार है देह अभिमान। इसलिए बाबा कहते हैं वह है ही निर्विकारी दुनिया। बच्चे न, बच्चे तो इन लक्ष्मी नारायण आदि को भी है ने, परंतु वहाँ है योग बल। बाप तुमको योग बल सिखलाते हैं। योग बल से तुम विश्व के मालिक बनते हो, बाहुबल से कोई विश्व का मालिक बन न सके। लॉ नहीं कहता। बाबा कहते पूरे ड्रामा में कायदा ही नहीं है। तुम बच्चे याद के बल से सारे विश्व की बादशाही ले रहे हो। कितनी ऊंची पढ़ाई है। बाप कहते पहले पहले पवित्रता की प्रतिज्ञा करो। और बाबा की पवित्रा, पवित्रता मतलब स्टार्टिंग फ्रॉम माइंड।
पवित्र बनने से ही फिर तुम पवित्र दुनिया के मालिक बनेंगे, तब तक बन नहीं सकते। अच्छा, मीठे मीठे सिकलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सहारे पहली पॉइंट, कलयुगी संबंध जो कि इस समय बंधन है, देह अभिमान के आधार पर है, उन्हें भूल स्वयं को संगम योगी ब्राह्मण समझना है, आत्म अभिमानी समझना है। सच्ची Gita सुननी है और सुनानी, बाबा जो सुनाता है वही सुनना है। कल था ना, दिल रुबा बनना है बाबा का, बाबा की। दूसरी पॉइंट है, पुरानी दुनिया खत्म होनी है, इसलिए अपना सब कुछ सफल करना है। तन मन धन मनसा वाचा कर्मणा जितनी हो सके बाबा कहते करो। बहुतों के कल्याण के लिए क्या करना है, मनुष्य को देवता बनाने के लिए क्या करना है, या पाठशाला व म्यूजियम खोलने, जहाँ भी हम रहते हैं जितनी भी हो सके उतनी सेवा जरूर करें। आज का वरदान है बाप की आज्ञा समझ। इसकी आज्ञा है बाबा के ऐसा समझ, मोहब्बत से हर बात को सहन करने वाला। सहन करने का दो तरीका है, एक मजबूरी से सहन करना, दूसरा मोहब्बत से सहन करना। मोहब्बत से सहन कब कर सकते, जब मानेंगे कि दुनिया कुछ भी कहे मगर बाबा क्या कहता है। इसलिए बाबा ने आगे वर्ड है बाबा की आज्ञा समझ, उसकी श्रीमत अनुसार सहन करना, सहनशील भव। इसका मतलब ये नहीं बाबा कहते तमाचे खाते रहो जी नहीं, बाबा कहते प्यार से कहो जो कहना है। तो बाबा समझाते हैं, कई बच्चे कहते हैं हम राइट हैं, फिर भी हमें ही सहन करना पड़ता है, मरना पड़ता है, है ना। लेकिन यह सहन करना व मरना ही धारणा के सब्जेक्ट में नंबर वन लेना, इसलिए सहन करने में घबराओ नहीं, है ना। सब ना बन जाओ, कोई कुछ कहे तो आगे पीछे नहीं हो जाओ। बाबा कहते ठीक है। कई बच्चे सहन करते हैं, लेकिन मजबूरी से सहन करना और मोहब्बत से सहन करना, इसमें अंतर है। बातों के कारण सह-, सहन नहीं करते हो, कोई कैसा भी बोले, लेकिन बाप की आज्ञा है सहनशील बनो, रिएक्ट नहीं करो, रिस्पॉन्स जरूर करो। तो आज्ञा समझ मोहब्बत में सहन करना अर्थात स्वयं को परिवर्तन कर लेना, इसकी ही बात से। इसलिए बाबा कहते हैं कोई गुस्सा करता है तो रिएक्ट नहीं, क्या करना है, बाबा कहते हैं सहन कर लो और फिर समय आने पर उनको समझाओ। स्लोगन है, जो सदा खुशी की खुराक खाते हैं वह तंदुरुस्त रहते। खुशी जैसा खुराक नहीं है। अच्छा, ओम शांति।